लालकुआं में पिछले दिनों रेलवे की भूमि से अतिक्रमण हटाओ अभियान के दौरान एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुआ था। इस वीडियो में एक युवक सांप को चबाते हुए साफ दिख रहा है। वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुआ तो वन विभाग भी हरकत में आ गया। सांप को चबाने वाले युवक के खिलाफ वन विभाग ने कार्रवाई कर दी है। सांप को चबाने वाले युवक का नाम कमलेश महतो है। बताया जा रहा है कि कमलेश का घर भी रेलवे की जमीन पर ही था। उसके अवैध घर को प्रशासन ने बुलडोजर से ध्वस्त कर दिया था। इसी बीच दीवार से सांप निकल आया और गुस्से में कमलेश ने सांप को पकड़कर उसे अपने दांतों से चबा दिया। वीडियो वायरल होने के बाद वन विभाग एक्शन मोड में आ गया। युवक के खिलाफ भारतीय वन जीव अधिनियम के विभिन्न धाराओं में चालान किया गया है। वन क्षेत्राधिकारी चंदन सिंह अधिकारी ने कमलेश महतो को नगीना कॉलोनी लालकुआं से गिरफ्तार कर लिया है। अब आरोपी को कोर्ट में पेश किया जाएगा। ये मामला जिले में ही नहीं बल्कि पूरे देश में चर्चा का विषय बन चुका है। लोगों ने बताया कि कमलेश ने जब सांप को चबाया तो वह नशे की हालत में था। Bureau report, News Today Network.